क्या दूसरी शादी आपकी वैलिड है, मान्यता उसे मिलेगी अगर आपका जो तलाक का केस है वो पेंडिंग है, यानी पति पत्नी का विवाद चल रहा था, झगड़ा चल रहा था और लोअर कोर्ट में जो फैमिली कोर्ट है वहाँ पर आपका मामला पेंडिंग होने के दौरान अगर आपने दूसरी शादी कर ली तो उसकी क्या वैधता होगी, ज़रा समझते हैं इस वीडियो में। और एक महत्वपूर्ण जजमेंट का भी लेंगे रेफरेंस। आपने शुरुआत की है अशोक पांडे के साथ लीगल एडवाइस में। अगर आपको जानकारी पसंद आती हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें इस चैनल को, जिससे आपको इसी प्रकार की जो कानून की जानकारी है वो मिलती आप तक पहुंचती रहे। चलिए बात करते हैं अपने मुद्दे पर कि दूसरी शादी अगर आपका जो मामला है वो कोर्ट में पेंडिंग है, उस दौरान आप करें तो उसका क्या होगा। केरला हाईकोर्ट ने यह कहा कि इस तरीके की जो शादियां होगी, second marriage जो होगी वो इलीगल होगी, और अगर पार्टी इस तरीके की शादी में एंटर करती है तो एक तरीके से वो बाइगेमी या क्रिमिनल ऑफेंस होगा, जो कि 494, 495 आईपीसी के हिसाब से पनिशेबल ऑफेंस है। उसमें सजा का प्रावधान है, आपको फाइन भी दिया जा सकता है और जेल भी जाना पड़ सकता है। कोई भी लड़का या लड़की, औरत या आदमी अगर इस प्रकार का ऑफेंस करता है तो बाइगेमी का एक ऑफेंस आ जाएगा, जो कि इंडियन पिनल कोड के हिसाब से पनिशेबल ऑफेंस है। तो इसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर कोई इसकी अपील भी फाइल करे हायर कोर्ट में तो वो डिसमिस हो जाएगी, वो चैलेंजेबल बिल्कुल भी नहीं है, किसी भी आधार पे आप नहीं कर सकते हो। तो इस वजह से ज़रूरी है कि आपका अगर केस पेंडिंग है, चाहे वो डाइवोर्स का सबॉर्डिनेट कोर्ट में है मतलब फैमिली कोर्ट में है, या हाई कोर्ट में आपका तलाक का केस पेंडिंग है, उस दौरान अगर आप शादी कर लेते हैं तो उसकी वैलिडिटी नहीं रहेगी, वो शादी अवैध मानी जाएगी कानूनी तौर पर। तो इस बात का आपको रखना है ध्यान। एक बहुत महत्वपूर्ण जज, जो जजमेंट है Uday Bhan versus state of Maharashtra का जजमेंट, ऐसा ही एक जजमेंट था जहां पर सबॉर्डिनेट कोर्ट में केस पेंडिंग था और पेंडेंसी के दौरान उसने कर ली शादी। किसने? हस्बैंड ने, उदय भान ने शादी कर ली। और जब वो हाई कोर्ट में गया कि भाई मेरी तो ऑलरेडी शादी हो गई है, अब मैं इसमें सात फेरे ले लिए हिंदू लॉ के हिसाब से, तो अब कोर्ट इस पे जजमेंट दे। कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया, सिरे से खारिज कर दिया, इनफैक्ट आदेश कर दिए कि इनके खिलाफ में एफआईआर दर्ज कर दी जाए, क्योंकि ये उल्लंघन है हमारे इंडियन पिनल कोड का और जो सजा का प्रावधान 494 आईपीसी में दिया गया है, it is a punishable offence under 494, तो वहां पर इनके खिलाफ में कार्रवाई होनी चाहिए। तो आप भी ध्यान में रखें, अगर आपका मामला तलाक से संबंधित चल रहा है तो उस दौरान आपको शादी नहीं करनी है। हाँ, लिव इन रिलेशनशिप का स्टेटस अलग होता है। लिव इन रिलेशनशिप मतलब आपने शादी नहीं की लेकिन उसके बावजूद आप एज अ कपल रह रहे हैं, आप शादीशुदा थे उसके बावजूद आप रह रहे हैं, उससे प्रभाव नहीं पड़ेगा। It's not a criminal offence. पहले था अडल्ट्री माना जाता था, पहले एक ऑफेंस था, बट 2018 के बाद में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जब जजमेंट आया तो जजमेंट आने के बाद में ऐसा हुआ कि भाई अब जो लिव इन रिलेशनशिप है वो आप कर सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है, बट शादी नहीं होनी चाहिए। शादी इज़ अ क्रिमिनल ऑफेंस, वो अगर आप करोगे तो आईपीसी के दायरे में आ जाएगा और आपको पनिशमेंट का भी सामना करना पड़ सकता है। आपको जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। साथ ही साथ इस चीज़ को सुनिश्चित करें कि अगर आपका लोअर कोर्ट या फैमिली कोर्ट या हाई कोर्ट में अगर मामला तलाक से संबंधित पेंडिंग है, उस दौरान आपको शादी या दूसरी शादी नहीं करनी है। किसी परेशानी के लिए अगर आप करना चाहें बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से आप डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके मुझे कर सकेंगे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।